भगवान स्री कृष्ण ने गीता के तीसरे अध्याय में कर्म योगत के बारे में कुछ सिख्षा दी है उसी के बिशे में मैं उनके स्लोकों को दृत कर रहा हूँ न तो कर्म से विमुक होकर कोई कर्मपन से चुटकारा पा सकता है और न केवल सन्या से सिध्धी प्राप्त की जा सकती है प्रत्येक व्यक्ति को प्रकृति से अरजित गुनों के अनसार विवस होकर कर्म करना पड़ता है अतक कोई भी एक छंबर के लिए भी बिना कर्म की ये नहीं दा सकता अपना नियत कर्म करो क्योंकि कर्म ना करने की अपेक्छा कर्म करना स्रेष्ट है कर्म के बिना तो सरीर निर्वाह भी नहीं हो सकता स्रिस्टी के प्रारंब में समस्त प्राणियों के स्वामी प्रजापती ने विष्णू के लिए यग्य सहित मनुस्यों तशा देवताओं की संततियों को रचा और उनसे कहा तुम इस यग्य से सुखी रहो क्योंकि इसके करने से तुमें सुख पुर्वक रहने तथा मुक्ति प्राप्त करने के लिए समस्त वांचित वस्तु में प्राप्त हो सकेंगी यग्यों के द्वारा प्रसंद्न होकर देवता तुम्हें भी प्रसंद्न करेंगे और इस तरह मनुस्यों तथा देवताओं के मद्ध सहयोग से सबुन को संपन्नता प्राप्त होगी कर्म फल में आसक्त हुए बिना मनुस को अपना करता भी समझ कर निरंतर कर्म करते रहना चाहिए क्योंकि अनासक्त होकर कर्म करने से उसे पर्मब्रम की प्राप्ति होती है जनक जैसे राजाओं ने केवल नियत कर्मों को करने से ही सिध्धी प्राप्त की अतह समानी जनों को सिक्षित करने की द्रिष्टी से तुम्हें कर्म करना चाहिए महापुरुस जो आचरन करता है समानी विक्ति उसी का अनुसरन करते हैं वह अपने अनुसरनी कारियों से जो आदर्स प्रस्तुत करता है संपुर्ण विश्व उसका अनुसरन करता है जिस प्रकार अज्यानी जन फल की आसकती से कारि करते हैं उसी तरह विद्वान जनों को चाहिए कि वह लोगों को उचित पत पर ले जाने के लिए अनासक तरह कर कारि करें विद्वान व्यक्ति को चाहिए कि वह सकाम कर्मों में आसकत अज्यानी पुर्शों को कर्म करने से रोके नहीं ताकि उनके मन विचलित नहूँ अपितु भक्ती भाव से कर्म करते हुए वह उन्हें सभी प्रकार के कारियों में लगाएं जिसे कृष्ण भावान मरित का कर्मिक विकास हो